So hello everyone, welcome back to my channel Bio Hub by Manu Singhania. तो बच्चा पार्टी, आज हम लोग देखने वाले हैं Class Xth Bihar Board के साइंस के इंपॉर्टेंट Objective Questions। इस चैप्टर से कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने पिछले क्लास में देखा था। आज हम लोग है जो Chemistry के जो नॉन मेटल्स, मेटल्स और Non Metals जो क्वेश्चंस कुछ बचे रह गए थे, आज हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। यदि बच्चे जो चैनल यदि जो बच्चे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन प्रेस कर देंगे कि वीडियो का सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले उनके पास पहुंचे। और आप लोग है जो पूरे अच्छे तरीके से है जो पढ़ाई करते रहिए। और आप लोग को पर डे है जो लेक्चर मिलेगा। अभी है जो आप लोग Class Xth का है जो मिल रहा है, कल, कल से है जो आपको ट्वेल्थ और टेंथ दोनों का है जो लेक्चर मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग है जो अच्छे तरीके से वीडियो को देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड सर्कल में कि वो भी है जो इसका लाभ उठा सके, ठीक है। तो आप लोग है जो पर डे है जो लेक्चर को देखिए बढ़िया से। चलिए, तो आज हम लोग देखने वाले हैं जो बचे हुए क्वेश्चंस रह गए थे इस चैप्टर्स के, जो 25 क्वेश्चंस टोटल हम लोगों ने देखा था और 25 क्वेश्चन हम लोगों के बचे हुए रह गए थे, वही क्वेश्चन को आज का क्या करेंगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। आगे चलिए, तो हम लोग है जो 25, 26 से स्टार्ट करते हैं। क्या 26 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 में आपसे क्या पूछा गया है, ध्यान दीजिए। 26 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन सा लवण समुद्री जल में पाया जाता है। बोल रहा है कि इसमें से जो नीचे लिखा गया है ये ऑप्शंस, इसमें से कौन है जो है जो समुद्री क्या है जल में पाया जाता है, कौन सा लवण। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा सही, जो ध्यान दीजिए। तो 26 का जो सही आंसर होगा, जो ऑप्शन नंबर डी होगा जो सही आंसर होगा, एन ए सी एल है जो पाया जाता है, क्या एन ए सी एल, ठीक है, जिसको नमक बोलते हैं, यह है जो आपको पाया जाता है समुद्री जल में, क्या एन ए सी एल, ठीक है। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, जो ध्यान दीजिए। इसमें आपसे पूछा गया है इनमें किस धातु का विस्थापन उसके लवण के विलयन में लोहा द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ कैल्शियम, बी में दिया सोडियम, सी में दिया तांबा, डी में दिया पोटेशियम। तो 27 का जो सही आंसर क्या होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी होगा जो इसका सही आंसर होगा। सी में क्या है, तांबा, ऑप्शन नंबर सी होगा, तांबा होगा। 27 का जो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28 को, ठीक है।
आप लोग है जो बोर्ड एग्जाम है जो नज़दीक आ रहा है, आप लोग अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करते रहिए, ठीक है। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, ध्यान दीजिए। इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में कौन सी धातु साधारण ताप, क्या बोल रहा है, साधारण ताप पर द्रव्य रूप में पाई जाती है। तो इसका जो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर चलिए देखते हैं। पहले ए में दिया गया है लिथियम, बी में दिया हुआ लेड, सी में दिया मरकरी, डी में दिया हुआ है सिल्वर। तो इसमें साधारण ताप पर द्रव्य रूप में पाई जाती है, तो इसका जो सही आंसर है अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर सी, सी होगा जो सही आंसर होगा मरकरी, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है जो ध्यान दीजिए। यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है, इसमें कौन है जो विद्युत का सुचालक है, ठीक है। तो ऑप्शन मतलब सुचालक का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे कि जो उससे जो गुड कंडक्टर जिसको बोलते हैं वो है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया सल्फर, बी में दिया प्लास्टिक, सी में दिया हुआ है क्या है, सी नंबर में आयोडीन, डी में दिया हुआ ग्रेफाइट। तो इसका जो सही आंसर है ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर क्या होगा सही, तो डी नंबर ग्रेफाइट होगा जो सही आंसर होगा। यही है जो क्या है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, क्या है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, मतलब सुचालक है ये, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़िए, देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर क्या है तीस। तीस में क्या पूछा गया है जो ध्यान दीजिए। तीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है सिलिका है जो क्या है, सिलिका क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है द्वितीय लेपन, बी में दिया शोधन, सी में दिया मिश्र धातु में परिवर्तन, डी में दिया हुआ है निस्तापन। इसका जो सही आंसर है तीस का कौन सा ऑप्शन नंबर सही है, तो डी नंबर सही है। डी में क्या है, तीस का ऑप्शन नंबर डी है जो सही है। डी में क्या है निस्तापन, ऑप्शन नंबर सही है डी नंबर। डी में क्या है ऑप्शन नंबर डी में निस्तापन, तीस नंबर का ऑप्शन नंबर डी है जो सही है। इकतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। इकतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है। इसमें क्या है स्टेनलेस स्टील है जो मिश्र धातु है, किस चीज़ का है, लोहा का है। ऑप्शन नंबर ए में दिया लोहा का, बी में दिया तांबा का, सी में दिया हुआ एल्युमिनियम का, डी में दिया टीन का। तो इसमें इकतीस का जो सही आंसर क्या होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए जो सही होगा, लोहा का है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए होगा जो सही होगा। आप लोग एक एक क्वेश्चंस को है जो बारीकी से देखते रहिए। जो क्वेश्चंस यहाँ पर बतलाए जा रहे हैं लगभग यही क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। और इस पे बायोलॉजी के है, बायोलॉजी के और साइंस के जो भी एक्सप्लेनेशंस, जो एक्सप्लेनेशन टाइप के जो पॉइंट वाइज जो क्वेश्चंस होंगे, चाहे और अदर जो मेन मेन पॉइंट के जो टॉपिक्स होंगे उनको है जो आपको बतलाया जाएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। आप लोग पहले ऑब्जेक्टिव्स ख़त्म कर लीजिए और उसके बाद है जो बाकी सारे जो बचे रह गए हैं वो सारे बतलाए जाएंगे। इसके बाद आपको है कार्बन है, कार्बन एवं उसके यौगिक है Chemistry से, फिर है तत्वों का आवर्तीकरण वर्गीकरण, फिर है जैव प्रकरण बायोलॉजी स्टार्ट हो जाएगा आपका, फिर है नियंत्रण एवं समन्वय, फिर आपको हो जाएगा स्टार्ट जनन हो जाएगा, फिर आनुवंशिकता एवं जैव विकास हो जाएगा, फिर हमारा पर्यावरण, फिर है प्राकृतिक संसाधन का प्रबंधन, ये आपका लास्ट हो जाएगा। इसके बाद उसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन और जो मेन मेन टॉपिक वैसे जो रहेंगे, जिसको जो हमेशा से पूछते जा आ रहा है Bihar Board के द्वारा, जो क्वेश्चंस की जिससे है जो लगभग क्वेश्चन मिलता जुलता उस टाइप के टॉपिक उठा करके आपको एक्सप्लेन किया एक्सप्लेन किया जाएगा। उसी प्रकार से हम लोग ट्वेल्थ में भी है जो देखेंगे, ठीक है। चलिए तो बत्तीस नंबर क्वेश्चंस का हम लोग देखते हैं आंसर क्या होगा सही। इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया पहले बत्तीस देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में कौन दो इलेक्ट्रॉन खोकर आर्गन जैसे स्थानीय इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करता है। तो ए में दिया गया है एम जी, बी में दिया हुआ बी आर, सी में दिया सी ए, डी में दिया हुआ एस। इसका जो सही आंसर है बत्तीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है जो सही है, C A option number C है जो सही है, ठीक है। और देखिए आप लोग है जो अच्छे तरीके से है जो पढ़ाई करते रहिए, ज़्यादा क्वेश्चन है जो लगभग इसी से मिलता रहेगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर क्या है हम लोगों ने देखा तो ऑप्शन नंबर बत्तीस का सी नंबर देखा, ठीक है। अब तैंतीस नंबर क्वेश्चंस देखते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया वह परमाणु जो अपने संयोजी इलेक्ट्रॉन का त्याग आसानी से कर देता है कहलाता है। तो क्या द्वितीय ऋणात्मक, बी में दिया हुआ है क्या है विद्युतीय धनात्मक, सी में दिया हुआ रेडियो सक्रिय, डी में दिया उपधातु। तो तैंतीस का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है जो सही है। बी में क्या है विद्युत धनात्मक, ऑप्शन नंबर बी होगा जो सही आंसर होगा, ठीक है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। चौंतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, पूछा गया है कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा जो हम लोगों को देखने का जरूरत नहीं है, डायरेक्ट लगाइए, क्या है ऑप्शन नंबर ब्रोमियम। इसका है जो ए नंबर है जो सही होगा, चौंतीस का ऑप्शन नंबर ए होगा जो सही होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़िए, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस में। पैंतीस में आपसे क्या पूछा गया जो ध्यान दीजिए, यहाँ पर पूछा गया है कि सीसा और टीन का मिश्र धातु को कहते हैं, तो क्या कहते हैं। ए में दिया गया सोल्डर, बी में दिया स्टील, सी में दिया गन Metal, डी में दिया उपधातु। तो पैंतीस का जो सही आंसर क्या होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर ए होगा जो सही आंसर होगा सोल्डर, ऑप्शन नंबर ए होगा जो सही आंसर होगा पैंतीस का, ठीक है। चलिए छत्तीस का ऑप्शन नंबर क्या होगा जो सही होगा, जो ध्यान दीजिए।
यहाँ पर पूछा गया है कि सीनाबार किसका अयस्क है? ऑप्शन नंबर ए में दिया तांबा का, बी में दिया हुआ पारा, सी में दिया सल्फर, डी में दिया सिलिकॉन। तो छत्तीस का जो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा जो सही होगा। बी में दिया हुआ है पारा। किसका? सीनाबार किसका अयस्क है? तो पारा का ऑप्शन नंबर बी होगा जो सही होगा छत्तीस का। चलिए अब देख रहे हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन। सैंतीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है हम लोगों से, जो ध्यान दीजिए। इसमें पूछा गया है भोजन रखने वाले क्या है कन स्तर पर टीन की परत चढ़ाई जाती है, जिंक की नहीं, क्योंकि टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता है। जिंक का द्रवणांक टीन के द्रवणांक से अधिक होता है। सी में दिया हुआ जिंक की क्रियाशीलता टीन से अधिक होती है। डी में दिया हुआ जिंक की क्रियाशीलता टीन से टीन की क्रियाशीलता से कम होती है। सैंतीस का जो सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी, जिंक की क्रियाशीलता टीन की क्रियाशीलता से कम होती है। ऑप्शन नंबर डी होगा जो सही आंसर होगा, ठीक है, सैंतीस का। अब अड़तीस नंबर क्वेश्चन में पूछा गया जो ध्यान दीजिए, यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नांकित में कौन सी विधि लोहे की कड़ाही को जंग लगने से बचाने के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन नंबर ए में दिया ग्रीस लगाकर, बी में दिया हुआ रंगाई करके, सी में दिया जिंक की परत चढ़ाकर, डी इन इनमें सभी के द्वारा। तो अड़तीस का जो सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी है जो सही है, जिंक की परत चढ़ाकर। ऑप्शन नंबर सी है जो सही आंसर है, अड़तीस का सी नंबर है जो सही है, ठीक है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है जो ध्यान दीजिए, यहाँ पर पूछा गया है निम्नांकित में कौन सी धातु ठंडे जल के साथ काफ़ी तेजी से अभिक्रिया करके विस्फोटक आवाज़ उत्पन्न करती है? तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा सही? थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर क्या होगा सही जो ध्यान दीजिए। ए में दिया गया है मैग्नीशियम, बी में दिया हुआ है एल्युमिनियम, सी में दिया हुआ कैल्शियम और डी में दिया सोडियम। तो आप लोग को ये पता है कौन करता है? तो सोडियम करता है। क्या करता है? सोडियम करता है। क्या? सोडियम करता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी होगा जो सही है थर्टी नाइन का। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस पे। चालीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, इसमें आपसे क्या पूछा गया है? पूछा गया है निम्नांकित में कौन सी धातु जल के साथ बिल्कुल अभिक्रिया नहीं करती है? तो इसमें से कौन है जो जल के साथ बिल्कुल भी अभिक्रिया नहीं करती है? तो ऑप्शन ए में दिया लोहा, बी में दिया एल्युमिनियम, सी में दिया चांदी, डी में दिया पोटेशियम। तो आप लोग को भी पता होगा इसका जो सही आंसर क्या होना चाहिए, चांदी। बाकी सभी है, लोहा, लोहा में जंग लग जाता है, एल्युमिनियम में भी है जब वाइट वाइट के आ जाते हैं उस पर, ठीक है।
और चांदी में है जो नहीं होता है, पोटासियम में भी होता है। तो इसका जो सही आंसर क्या होगा, सी है जो सही आंसर होगा चालीस का, ऑप्शन नंबर सी, क्या चांदी में है जो अभिक्रिया नहीं करता है, ठीक है। अब आगे बढ़िए चाल इकतालीस नंबर क्वेश्चन। इकतालीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला ऑक्साइड बनाती है, यह ऑक्साइड जल में विलेय है या निम्नलिखित में कौन सा तत्व है। ऑप्शन नंबर ए में दिया है कैल्शियम, बी में दिया कार्बन, सी में दिया सिलिकॉन, डी में दिया लोहा। इकतालीस का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है जो सही है, ठीक है। क्या है, कैल्शियम, इसका ऑप्शन नंबर ए होगा जो सही होगा, कैल्शियम, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हुए देखते हैं फोर्टी टू नंबर क्वेश्चंस को। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चंस में आपसे क्या पूछा गया जो ध्यान दीजिए। अब देखिए लगभग क्वेश्चन जो बच्चा पार्टी जो बतलाया जा रहा है, पिछले आप लोग पीछे का भी क्वेश्चन उठा के देखिएगा, लगभग क्वेश्चन यही सब है जो आपसे पूछे जाएंगे। और वही क्वेश्चन है जो पिछले और भी एग्जाम में जो आते रहे हैं पिछले ईयर्स में, वही क्वेश्चन से हैं, ठीक है, उसी टाइप्स के। तो लगभग आपको क्वेश्चन वही है जो यहाँ पर दिया जा रहा है, जो क्वेश्चन जिसके आने के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। आप लोग वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, स्किप करके छोड़ करके नहीं जाइएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा जो वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है, कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका क्या करें, लाभ उठा सके। और आप लोग को शॉर्ट्स वीडियो भी है जो क्या होगा, मिलते रहेगा, ठीक है। चलिए, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया पारा, बी में दिया कैल्शियम, सी में दिया लिथियम, डी में दिया सोडियम। तो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु कौन है, तो इसका जो सही आंसर है जो क्या है, ऑप्शन नंबर ए होगा सही, या बी होगा, या सी होगा, या डी होगा। इसका जो सही आंसर है क्या होगा, फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर ए होगा, पारा होगा जो सही है। पारा का इन पारा का क्या होता है, मरकरी, मरकरी बोलते हैं उसको इंग्लिश में, ठीक है। देखिए अब देख रहे हैं फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, लोहे की परमाणु संख्या पूछ रहा है। तो आप लोग को भी पता होगा कि लोहे की परमाणु संख्या क्या होता है। फोर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर डायरेक्ट लगाइए बी नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या होगा, परमाणु संख्या है जो ट्वेंटी सिक्स होगा, ठीक है। फोर्टी थ्री का सही आंसर क्या होगा, बी नंबर। चलिए चवालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। चवालीस नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया जो ध्यान दीजिए। यहाँ पर पूछा गया है एल्युमिनियम पर उसके ऑक्साइड की मोटी परत बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो क्या कहते हैं, एल्युमिनियम पे जो उसे एक जो ऑक्साइड की जो मोटी परत बनाती है, उस बना वो जो बनती है उस प्रक्रिया क्या कहते हैं वो पूछ रहा है। इसका जो सही आंसर क्या होगा, चवालीस का ऑप्शन नंबर ए, उसको बोलते हैं एनोडीकरण। ऑप्शन नंबर ए होगा जो सही होगा, ठीक है।
चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। यहाँ पर पूछा गया है मुक्त अवस्था में पाए जाने वाली धातु है, तो क्या है? ऑप्शन ए में दिया तांबा, बी में दिया लोहा, सी में दिया सोना, डी में दिया पारा। तो पैंतालीस का जो सही आंसर क्या होना चाहिए? तो ऑप्शन नंबर सी होगा जो सही होगा, सोना। ऑप्शन नंबर सी होगा जो सही आंसर होगा, ठीक है। मुक्त अवस्था में पाए जाने वाली धातु है, ठीक है। चलिए अब देख रहे हैं forty six number question. Forty six number question में ध्यान दीजिए, इसमें आपसे पूछा गया है कि सबसे अधिक सक्रिय धातु है, तो सबसे अधिक सक्रिय धातु है जो आप लोगों को भी पता होगा बच्चा पार्टी क्या होना चाहिए। तो फोर्टी सिक्स का जो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फोर्टी सिक्स का ए होगा जो सही होगा। कौन होता है सक्रिय? तो ऑप्शन नंबर ए पोटेशियम है को इसका होगा जो सही आंसर है, ठीक है। चलिए फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, जो ध्यान दीजिए, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ बोल रहा है, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया सोना, बी में दिया चांदी, सी में दिया लोहा, डी में दिया हीरा। इसका जो सही आंसर है सैंतालीस का ऑप्शन नंबर डी होगा जो सही आंसर है। डी में दिया गया है हीरा, ऑप्शन नंबर सी डी में दिया गया है जो क्या होगा हीरा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़िए, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में। फोर्टी एट में आपसे क्या पूछा गया है जो ध्यान दीजिए, इसमें पूछा गया है ग्रेफाइट होता है, जो ग्रेफाइट जो है वो होता है तो कैसा होता है? तो ऑप्शन ए में विद्युत का कुचालक होता है, बी में दिया विद्युत का सुचालक होता है, सी में दिया दोनों कुचालक और सुचालक, इनमें से कोई नहीं। तो आप इस टाइप्स के क्वेश्चन है जो थोड़ा वहाँ पर चेंजिंग था, ये क्वेश्चन है जो ऊपर में भी देखे थे। इसका जो सही आंसर क्या होना चाहिए आप लोग है जो देखे होंगे तो लग रहा होगा कौन सा होगा, तो ऑप्शन नंबर बी होगा जो इसका सही आंसर होगा। क्या होगा? बी नंबर होगा जो सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब देख रहे हैं forty nine number question. Forty nine number question में क्या पूछा गया है जो ध्यान दीजिए थोड़ा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि संक्षारण की क्रिया निम्नलिखित में किस उपस्थिति में घटित होती है। तो ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया गया है जो ध्यान दीजिए, ए में दिया है वायु प्लस एच टू, बी में दिया वायु प्लस एन टू, सी में दिया वायु प्लस जल वाष्प, डी में दिया गया है ऑक्सीजन। तो फोर्टी नाइन का जो सही आंसर है जो क्या है ऑप्शन नंबर सी होगा, जो वायु प्लस जल वाष्प, सही आंसर होगा क्या सी नंबर, ठीक है। अब देख रहे हैं पचास नंबर क्वेश्चंस को। पचास नंबर क्वेश्चंस में क्या पूछा गया है जो ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपसे पूछा गया है धातु जो सिर्फ क्या है अम्ल राज में घुलता है वह है, तो कौन है जो अम्ल राज में घुलता है? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है क्या एल्युमिनियम, बी में दिया हुआ है क्या एफी आयरन, सी में दिया हुआ है क्या ए you gold और डी में दिया है सी you copper. तो इसका जो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी नंबर होगा जो सही होगा। क्या है ये है जो क्या है जो घुल जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी होगा जो इसका सही आंसर होगा, ठीक है, ए यू. चलिए, तो हम लोगों ने टोटल फिफ्टी क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन है जो इस चैप्टर से देखा, इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा। और जो भी एक्सप्लेनेशन टाइप के जो क्वेश्चंस रहेंगे उसमें कुछ एक्सप्लेन कर देंगे, उस टाइप के क्वेश्चन आप लोग को और है जो अच्छे तरीके से समझा दिया जाएगा, जो आप लोग से एक क्वेश्चन भी है जो बच्चा पार्टी नहीं छूटेगा, ठीक है। तो आप लोग है जो अच्छे तरीके से मन लगा के पढ़ाई करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका क्या करें, लाभ उठा सकें, ठीक है। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। और आपको है जो बोल भी रहे हैं कि हमेशा कि और जितने भी जो ही बच्चे आए हैं पहली बार इस चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें कि वीडियो का सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले उनके पास पहुंचे, ठीक है। जैसे ही वीडियो यहाँ पर अपलोड होगा कि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन जाएगी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसकी, ठीक है। तो आप लोग है जो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। बाय, सी यू सून बच्चा पार्टी।